हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग। तो milli juli kitchen में आप लोग का स्वागत है। तो आज है छब्बीस जनवरी, तो मैं बना रही हूँ स्पेशल। तो आज मैं बना रही हूँ टमाटर और आलू का भरवा रेसिपी। तो यहाँ पर मैं टमाटर का भरवा रेसिपी बना रही हूँ। तो इसे आलू टमाटर चॉप भी बोलते हैं। तो यहाँ पे देखिए, उसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पे आलू बॉयल की है और इसे मैं मैश कर रही हूँ। इस तरह से मैश कर लेना है। और गाइस यहाँ पे ध्यान से देखिएगा, बहुत ही अच्छी सब्ज़ी बनती है, बहुत टेस्टी लगती है। तो एक बार ज़रूर ट्राई करें। तो यहाँ पे इसका जो ऊपर वाला हिस्सा है इस तरह से कट कर देना है और अंदर का जो इतना भी इसका जो ये है गुद्दा उसका निकाल देना है। जितना भी इसका बीज है सारा को मैं इस तरह से निकाल दूँगी चाकू के सहारे से, आप चम्मच के सहारे से भी निकाल सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए मैं इस तरह से सारा इसका बीज निकाल दी हूँ। यहाँ पे सिर्फ टमाटर बच चुका है। तो इसी तरह से मैं सारा टमाटर को कर लूँगी। और गाइज उधर देखिए मेरा आलू मैश कर दिए हैं, क्योंकि आलू अभी गर्म है। तो इसी तरह से मैं सारा कर ली हूँ। अब चलती हूँ आगे की ओर। तो इसको मैं फेंकूँगी नहीं, बीचा को, उसको भी मैं यूज में लाऊँगी। तो यहाँ पे डाली हूँ तेल, फिर डाली हूँ थोड़ी सी राई और डाली हूँ तीन बारीक कट करके मैं हरी मिर्ची। <clears throat> गाइज मैं इसे चोखा फ्राई करूँगी। अब मैं थोड़ी सी हल्दी पाउडर, थोड़ी सी मिर्ची पाउडर और थोड़ी सी धनिया पाउडर इसे मैं डाल रही हूँ। हाँ, इसमें चोखा करूँगी। तो देखिए इसे इस तरह से मिक्स मिक्स कर ली हूँ। अब इसमें मैं आलू डाली हूँ और आलू डाल के इसे मैं अच्छे से मैश कर लूँगी, क्योंकि इसमें गुलठी ना रहे गाइज। और स्वाद अनुसार मैं नमक डाल रही हूँ। तो इसमें स्वाद अनुसार आप लोग अपने अनुसार, स्वाद के अनुसार नमक डालिएगा। अब डाल रही हूँ धनिया के पत्ता चॉप करके। तो यहाँ पे देख सकते हैं इस तरह से मेरा चोखा फ्राई हो चुकी है। तो गाइज ये बहुत ही स्पेशल रेसिपी है, बहुत ही अच्छी लगती है, आप इसे बनाइएगा। तो अब मैं इसका ग्रेवी बना रही हूँ। चोखा तो बन गई है, चोखा तब तक ठंडा होगी। तो यहाँ पे मैं एक प्याज एक प्याज और बड़ा वाला, अगर छोटा है तो दो डालिए, लहसुन और टमाटर का जो बीज था वो सब मैं देखिए यहाँ पे मैं यूज ले आई हूँ। और थोड़ी सी अगर अदरक है तो गाइज मेरे पास अदरक घट गई थी तो मैंने सोचा कोई बात नहीं, इसे मैं बनाती हूँ। तो देखिए मैं ग्रेवी का मसाला रेडी कर ली हूँ। अब इस तरह से इसे चम्मच के सहारे से भर लेना है। तो गाइज ये बहुत ही आसान है और सोचने में तो बहुत ही आसान है, पर खाने में बहुत टेस्टी है गाइस। तो एक बार ज़रूर ट्राई करें। और इस तरह हाथ के सहारे से इसे भर लेना है। तो देखिए यहाँ पे मैं चोखा इसे भर ली हूँ।
तो गाइज़ ये वाला सब्ज़ी टमाटर का किसको किसको पसंद है तो मैं पूरा भर ली हूँ। तो गाइज़ मैं कढ़ाई चढ़ाई हूँ तो कढ़ाई मैं तब तक उतार दी हूँ क्योंकि कढ़ाई में इतना टमाटर नहीं अटती तो मैं एक पैन चढ़ाई हूँ। पैन में ही मैं फ्राई करूँगी क्योंकि टमाटर ज़्यादा है और कढ़ाई जो मेरा है वो गड्ढा टाइप का है, इसलिए मैं पैन चढ़ाई हूँ। पैन में थोड़ी सी तेल डालना है, ज़्यादा तेल इसमें नहीं डालना है। अगर इसे छानिएगा तो ये चोखा सब गिर सकती है, इसलिए इसे फ्राई करना है। तो गाइस देख सकते हैं यहाँ पे मैं टमाटर को फ्राई कर रही हूँ। गाइस मेरा टमाटर जो है देहाती है और थोड़ी सी कम पकी हुई है तो भी बहुत टेस्टी बनती है, कोई बात नहीं। तो ढक के इसे कुक कर रही हूँ। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं इस तरह से पलट पलट के इसे पका लेना है। तो गाइज़ ये वाला सब्ज़ी बहुत टेस्टी लगती है और वीडियो आप लोग कहाँ से देख रहे हैं ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताना। और मेरी वीडियो आप लोग को कैसी लगती है वो भी कमेंट बॉक्स में बताना। गाइज़ आप लोग की हेल्प की मुझे बहुत ज़रूरत है। आप लोग हेल्प नहीं करोगे तो मैं कुछ भी नहीं कर सकती। गाइज़ मैं हर एक वीडियो में आप लोग को बताती हूँ। तो देखिए यहाँ पे मेरा टमाटर पक चुकी है। तो अब मैं चढ़ा रही हूँ वही कढ़ाई जो तेल में डाल चुकी थी। तो इसमें थोड़ी सी और मैं तेल डालूँगी। तो गाइज़ आप लोग के हेल्प चाहिए और मेरा सपोर्ट करो। सपोर्ट के बिना मैं कुछ भी नहीं कर सकती। तो यहाँ पे डाल रही हूँ मैं जीरा और कढ़ाई मेरा गरम होल है। तब अब इसमें डाल रही हूँ, इसके अलावा कुछ भी नहीं डालना है जीरा के अलावा। और इसमें मैं डाल रही हूँ वही प्योरी जो मैं बना के रखी थी टमाटर ये सब का। तो इसमें मैं डाल दे रही हूँ गाइस। तब तक इस अभी मैं इसमें मसाला नहीं ऐड करूँगी क्योंकि अभी इसे मैं सिर्फ ढक के कुक करूँगी, सिर्फ टमाटर का ग्रेवी सब। और अभी सूखी मसाला इसमें ऐड नहीं करूँगी। तो गाइज़ ये बहुत से ध्यान से देखने वाली वीडियो है। तो देखिए यहाँ पे इसका कुछ ग्रेवी सूख चुकी है। तो यहाँ पे अब मैं डाल दे रही हूँ सूखी मसाला। तो यहाँ पे डाल रही हूँ धनिया पाउडर दो टेबल स्पून, क्योंकि मैं गाइज आपको बता चुकी हूँ कि मेरा स्पून छोटा है तो इसलिए मैं दो दो टेबल स्पून डाल रही हूँ। दो टेबल स्पून में मिर्ची मिर्ची थोड़ी सी ज़्यादा डालिएगा क्योंकि स्पाइसी बनाना है और ये थोड़ा सा टमाटर खट्टापन होता है उसमें तीखा ज़रूरी रहता है गाइस। तो इसमें मिर्ची तो लगेगी ही लगेगी और लहसुन प्याज ये सब मीठा मीठा होता है। तो अगर आप लोग को मीठा पसंद है तो कोई बात नहीं, थोड़ा कम मिर्ची डालें। और यहाँ पे मैं डाल रही हूँ कश्मीरी मिर्च, इससे कलर बहुत अच्छी आती है। तो देखिए इसे मैं तब तक फ्राई करूँगी कि जब तक इसमें से तेल नहीं निकल जाए, तो तब तक इसे मैं भूनती रहूँगी।
क्योंकि मसाला भूंजता है तभी जब इसमें से तेल छोड़ देती है। तो जब तक तेल न छोड़े तब तक भूनते रहिए। और यहाँ पे देख सकते हैं मेरी मसाला होने वाली है। तो अब इसमें कुछ मैं और ऐड करूँगी। तो इसमें मैं ऐड करूँगी स्वाद अनुसार नमक। तो गाई नमक तो बहुत ज़रूरी होती है, आप लोग अपने हिसाब से नमक डाल लीजिएगा। कितना आप लोग खाते हैं तो इसमें नमक भी थोड़ा सा लगती है गाइस, क्योंकि इसमें खटापन और मीठापन ज़्यादा होती है, इसलिए नमक इसमें लगेगी ही लगेगी। पर गाइज़ एक बार ये तो ट्राई करना मेरे तरफ़ से बहुत ही टेस्टी बनेगी और सपोर्ट करना अगर मेरी वीडियो पसंद आती है तो लाइक शेयर ज़रूर करना। और मेरे चैनल पर अगर नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूले। तो लास्ट में मैं डाली थी पाव भाजी मसाला, अगर सब्ज़ी मसाला है वो भी डाल सकते हैं, सब्ज़ी मसाला नहीं है तो सांभर मसाला भी डाल मतलब गाइज़ कुछ भी एक मसाला डालना अलग टेस्ट करने के लिए। अब मैं डाल दी हूँ इसमें दही और इसे मैं, इसे भी मैं फ्राई करूँगी क्योंकि तब तक चलाऊँगी जब तक का इसका कलर न चेंज हो और भूंज ना जाए। तो गाइज़ यहाँ पे देखिए मेरा कलर चेंज हो गई है। अब मैं डाल दी हूँ पानी। तो पानी आप लोग अपना ग्रेवी के हिसाब से डालिएगा। तो मैं यहाँ पे दो दो गिलास पानी डाल रही हूँ क्योंकि मुझे ग्रेवी चाहिए। तो यहाँ पे मैं इसे पकने देती हूँ। तो देख सकते हैं यहाँ पे मेरा ये जो ग्रेवी है पक चुकी है। तो अब इसमें मैं डाल देती हूँ धनिया पत्ता। देख सकते हैं यहाँ पे मैं धनिया पत्ता बारीक कटी हुई और थोड़ी सी गरम मसाला डाल देती हूँ और इसे मैं फिर से चला देती हूँ गाइज। और अब इसमें मैं क्या डाल रही हूँ ध्यान से देखिएगा। तो यहाँ पे जो मैं टमाटर फ्राई की थी वो मैं डाल रही हूँ। तो देखिए यहाँ पे मैं टमाटर इसे डाल देती हूँ क्योंकि ये कढ़ाई ऐसा ही अगर आप लोग पैन में बना रहे हैं तो अगर आपका टमाटर पूरी तरह से नहीं ढका है तो चम्मच के सहारे से मैं बताऊँगी इस तरह से उसे ढक देना है। तो यहाँ पे देखिए पैन में जो भी तेल था मैं इसमें ही डाल दी हूँ। तो देखिए देखने में कितने इस तरह से इसका ग्रेवी ऊपर ऊपर डाल देना है। तो गाय जी क्या मैं बताऊँ, मैंने तो बनाई तो सबको एकदम बोला कि ये टमाटर वाला नहीं है तो अंडा कढ़ी है, अंडा कढ़ी है, बहुत टेस्टी बनी गाइस। तो आप लोग ज़रूर ट्राई करना और कमेंट बॉक्स में बताना। तो गाइज़ मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो के साथ, तो ऐसे ऐसे नए रेसिपी के साथ। तो तब तक के लिए।